Hello students, very good morning. आज हम स्टडी करेंगे Plant Hormones के बारे में। किसके बारे में स्टडी करेंगे? Plant Hormones के बारे में, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Phytohormones भी इनको हम बोलते हैं क्योंकि फाइटो वर्ड किसके लिए होता है? प्लांट्स के लिए होता है, ठीक है। इन्हीं को हम केमिकल कोऑर्डिनेटर्स भी बोलते हैं। They are also called chemical coordinators. और बेटा जो प्लांट हार्मोन सिंथेटिकली बनाए जाते हैं, सिंथेसाइज किए जाते हैं, सिंथेटिक Plant Hormone जो काफ़ी हद तक मॉर्फोलॉजिकली एंड फंक्शनली किसके जैसे होते हैं? Plant Hormones के जैसे होते हैं, उन्हीं को कहा जाता है प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स। क्या कहा जाता है? Plant growth regulators. इनको हम शॉर्ट में पीजीआर भी बोलते हैं। दोनों में डिफरेंस है थोड़ा सा। Plant Hormone तो हम बात करें नेचुरल हार्मोन्स की, जो प्लांट सिंथेसाइज करता है, उन्हीं को हम Phytohormones भी कहते हैं या केमिकल कोऑर्डिनेटर्स भी कहते हैं। लेकिन इन्हीं के जैसे मिलते जुलते जो ऐसे ही केमिकल हम आर्टिफिशियली सिंथेसाइज करते हैं, सिंथेटिक होते हैं, लेकिन वो मॉर्फोलॉजिकली और फंक्शनली इनके जैसे होते हैं, उनको कहा जाता है प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर, पीजीआर भी हम इनको बोलते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको एनिमल कोऑर्डिनेशन से कनेक्ट कर देती हूँ। एनिमल्स जो होते हैं उनके अंदर दो तरह के कोऑर्डिनेशन सिस्टम होते हैं। एक तो होता है नर्वस सिस्टम, एक तो क्या होता है नर्वस सिस्टम, और दूसरा होता है हार्मोन्स को यूज़ करते हैं, that means chemical coordination, chemical coordination, ठीक है। दोनों के दोनों मेथड होते हैं एनिमल्स के अंदर कोऑर्डिनेशन। लेकिन अगर हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स में बेटा नर्वस सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। हालाँकि केमिकल कोऑर्डिनेशन आपको प्लांट्स में भी देखने को मिलेगा, एनिमल्स में भी देखने को मिलेगा, लेकिन नर्वस सिस्टम प्लांट्स में नहीं होता है। तो थोड़ा सा इन दोनों को हम कंपेयर कर लेते हैं कि नर्वस सिस्टम में क्या होता है और हार्मोन्स में क्या होता है। तो एक चीज़ ध्यान रखना, नर्वस सिस्टम में तो जो भी मैसेज होता है वो कहाँ तक ट्रांसमिट होता है, किसके ऊपर डिपेंड रहता है कि उस ऑर्गन में नर्वस टिश्यू कहाँ तक है। उसके बाद that means ये सभी सेल्स तक इसका मैसेज नहीं पहुँच पाता है। लेकिन हार्मोन्स क्या है, केमिकल है, और ये हार्मोन डिफ्यूजिबल भी होते हैं, तो दैट मीन्स केमिकल कोऑर्डिनेशन जो है वो हर सेल तक पहुँच जाता है। क्या हो जाता है? हर सेल तक पहुँच जाता है। तो ये इसकी एडवांटेज है। हालाँकि नर्वस सिस्टम के कंपैरिजन में जो हार्मोन से कोऑर्डिनेशन होता है वो कंपैरेटिवली स्लोवर होता है, लेकिन इसकी एडवांटेज मैंने क्या बताई कि it can be potentially reach all the cells of the body. That means slow जरूर है लेकिन बॉडी के हर सेल तक इसकी एक्सेस है, मतलब पहुँच है। जबकि नर्वस सिस्टम से जो कोऑर्डिनेशन हो रहा था वो हर सेल तक नहीं जा पा रहा था, क्योंकि वो नर्वस टिश्यू के डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर डिपेंड करता है। और दूसरा क्या है, जो केमिकल कोऑर्डिनेशन होता है ना बेटा, it can be done steadily and persistently, लगातार होता रहता है, बीच में इसको रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। जबकि नर्वस सिस्टम जो होता है उसमें क्या होता है, एक बार आपने मैसेज कन्वे किया तो नेक्स्ट स्टिमुलाई को रिसीव करने के लिए बीच में कुछ रेस्ट पीरियड देना होता है। ये एनसीईआरटी का पार्ट है, एनसीईआरटी में से आप लोग ज़रूर पढ़ना। कंपैरिजन है एनिमल्स में केमिकल कोऑर्डिनेशन और नर्वस कोऑर्डिनेशन के बीच में। तो केमिकल कोऑर्डिनेशन की एडवांटेज अब हम प्लांट से रिलेटेड ले लेते हैं कि केमिकल कोऑर्डिनेशन में पर्टिकुलर ऑर्गेनिक केमिकल्स की सिंथेसिस होती है और ये केमिकल्स कैसे होता है, डिफ्यूजिबल होता है, हर सेल तक पहुँच जाते हैं। हालाँकि इससे जो कोऑर्डिनेशन होता है वो स्लो होता है, लेकिन it is steadily and persistently occur, ये इसकी एडवांटेज हो जाती है। ठीक है, तो इसके बाद आता है मैकेनिज्म ऑफ केमिकल कोऑर्डिनेशन, कि मैकेनिज्म क्या है इस केमिकल कोऑर्डिनेशन का। तो मैकेनिज्म ऑफ केमिकल कोऑर्डिनेशन, तो मैकेनिज्म क्या है बेटा, सबसे पहले तो हमारे पास होती है स्टिमुलेटेड सेल। जो भी स्टिमुलेटेड सेल है जिसने स्टिमुलाई को रिसीव किया है, वो स्टिमुलेट हो गई है, उसने क्या किया है, it release a chemical compound. Stimulated cell एक केमिकल कंपाउंड की सिक्रीशन करेगी। दैट मीन्स प्लांट के केस में वो केमिकल कंपाउंड क्या होगा, आपका प्लांट हार्मोन होगा, जिसको हम Phytohormones भी कह रहे हैं। ठीक है, फिर क्या होता है, ये जो केमिकल है it would diffuse all around the original cell. जो हमारी ओरिजिनल सेल है जो इसके सिक्रीशन कर रही है उसके चारों तरफ ये डिफ्यूज़ करने लग जाता है। ठीक है, क्योंकि ये डिफ्यूजिबल है तो क्या करेगा बेटा, डिफ्यूज़ करेगा। अब क्योंकि मान लो ये सेल है जो सिक्रीशन दे रही है तो ये चारों तरफ डिफ्यूज़ करना शुरू कर देता है। तो इसकी जो नेबरिंग सेल्स हैं, कौन सी सेल्स, इसकी जो नेबरिंग सेल्स है, that means other cells around it. वो क्या करती हैं बेटा, इस केमिकल को डिटेक्ट करेंगी, डिटेक्ट दिस कंपाउंड। कैसे डिटेक्ट करेंगी? इसका डिटेक्शन के लिए उसके सरफेस पर कुछ स्पेशल मॉलिक्यूल्स होते हैं। That means by using special molecules on their surface, उनके सरफेस पे कुछ स्पेशल मॉलिक्यूल्स होते हैं तो उनको यूज़ करके वो उसको क्या करेगी, रिकॉग्नाइज करेगी। ठीक है, उसने रिकॉग्नाइज कर लिया, इसके बाद मतलब उसने डिटेक्ट किया, डिटेक्ट करने के बाद वो उस मैसेज को रिकॉग्नाइज करेगी कि उसमें कौन सा मैसेज आया है आपका, और इवन उसको ट्रांसमिट भी कर सकती है नेक्स्ट सेल को, इवन कैन ट्रांसमिट इट, इसको ट्रांसमिट भी कर सकती है। तो दोबारा बता रही हूँ, सबसे पहले क्या होता है, कोई भी स्टिमुलेटेड सेल है वो केमिकल कंपाउंड की सिक्रेशन करती है, रिलीज करती है। जैसे ही ये केमिकल कंपाउंड को रिलीज करेगी, ये केमिकल डिफ्यूज हो जाएगा all around the original cell. After that other cell around it वो क्या करेंगी, इस कंपाउंड को डिटेक्ट करेंगी। किसकी हेल्प से? स्पेशल मॉलिक्यूल्स की हेल्प से जो उसके सरफेस पे होते हैं। फिर यही सेल जो इसको डिटेक्ट कर रही थी अब इसको मैसेज को रिकॉग्नाइज करेगी कि ये मैसेज है क्या एक्चुअल में, और अगर ज़रूरत पड़ी तो इवन उसको ट्रांसमिट करेंगी। कब तक ट्रांसमिट करेंगी बेटा? जब तक कि आपकी टारगेट सेल नहीं आ जाती है जिसको रिस्पॉन्ड करना है। ठीक है, तो ये इसका मैकेनिज्म है, तो इम्पॉर्टेंट है ये भी। आगे देखो, ये जो केमिकल, अ, जिनकी हम बात कर रहे हैं, they also show great diversity. Diversity भी शो करते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे केमिकल एक ही टाइप के हैं, अलग-अलग टाइप्स के केमिकल हैं, उनमें बहुत सारी डाइवर्सिटी भी देखने को मिलती है। ठीक है, और ये जो डिफरेंट Plant Hormones हैं, ये प्लांट को किस लिए चाहिए? डिफरेंट Plant Hormones, डिफरेंट कह दिया, दैट मीन्स डाइवर्सिटी को हमने इंक्लूड कर लिया है। तो ये क्या करते हैं, प्लांट की हेल्प करेंगे किसमें? To coordinate growth, development and responses to the environment, and responses to the environment. Responses to the environment आगे हम इसमें पढ़ेंगे, जैसे हमने पीछे भी पढ़ा है मूवमेंट के अंदर कि जब हम शूट टिप के ऊपर लाइट डालते हैं, यूनिलेटरल सोर्स ऑफ लाइट को डालते हैं, तो जो आपकी शूट टिप होती है वो लाइट की डायरेक्शन में बेंट हो जाती है। तो ये इन्वायरमेंटल रिस्पॉन्स है।
लेकिन इस एनवायरमेंटल रिस्पॉन्स को देने के लिए सेल किसके ऊपर डिपेंड करेगी? इन हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करेगी। ठीक है, ऑक्सिन जो हार्मोन होता है एक्चुअल में क्या होता है, वो जिस डायरेक्शन में लाइट पड़ती है उसके अपोजिट डायरेक्शन में ट्रांसमिट हो जाता है और उसके अंदर एलोंगेशन कराता है। ठीक है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे ऑक्सिन के अंदर। तो ये भी जो कुछ एनवायरमेंटल रिस्पॉन्सेज होते हैं वो भी किसकी वजह से दिए जाते हैं, किसकी हेल्प से दिए जाते हैं? Plant Hormones की हेल्प से। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों से हमने क्या कंक्लूजन निकाला? अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना, हमेशा जिस रीजन को एक्शन करना है उस रीजन से बहुत अवे ये केमिकल कंपाउंड सिंथेसाइज्ड होते हैं। जबकि एनिमल्स में तो क्या होता है, दो तरह के, अ, प्ल-, हार्मोन्स होते हैं, एक तो एक्सोक्राइन ग्लैंड होता है, एक एंडोक्राइन ग्लैंड। ठीक है, ऑन साइट भी सिक्रीशन होता है और ऑफ साइट भी होता है। लेकिन यहाँ पर ये जो Plant Hormone जिस प्लेस पे सिंथेसाइज होते हैं वो प्लेस काफ़ी दूर होता है किस प्लेस से, जिस प्लेस के ऊपर एक्शन होना है, और वहाँ तक ये पहुँचेंगे कैसे? डिफ्यूज़न के द्वारा। तो ये क्या करेंगे, केमिकल यहाँ से डिफ्यूज़ होना शुरू होंगे और कहाँ तक पहुँचेंगे, जिस रीजन को एक्शन देना है, तो वहाँ तक इनका ट्रांसफ़र डिफ्यूज़न के थ्रू होता है। तो इन सारे पॉइंट से हमने क्या कंक्लूजन निकाला कि अगर हमें प्लांट ग्रोथ हार्मोन की डेफिनेशन देनी हो तो हम कैसे देंगे कि they are the, they are the organic substances, organic substances, लेकिन बेटा ये ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस न्यूट्रिएंट्स नहीं होती हैं, न्यूट्रिएंट्स के अलावा, न्यूट्रिएंट को छोड़ दो आप, that means other than nutrients, ऐसे ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो न्यूट्रिएंट्स नहीं है, अदर देन न्यूट्रिएंट्स हैं, they are those organic substances other than nutrients which are produced by plant, which are produced by plant. Plant क्या करता है, इनको कम कंसंट्रेशन में सिंथेसाइज करता है, इवन इन लो कंसंट्रेशन, लेकिन ये लो कंसंट्रेशन में भी इफेक्टिव होती हैं। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। एंड पोटेंशियली रेगुलेट, और इनका काम क्या होता है, and potentially regulate growth, development and differentiation. Growth, differentiation, ठीक है, and development किसकी हेल्प से ये सारी चीज़ें कैसे कराते हैं? ये हार्मोन जो है बेटा दो तरह की एक्टिविटी कराते हैं एक्चुअल में, प्रमोशन और इनिबिशन एक्टिविटी। तो इनकी हेल्प से ये क्या करते हैं, प्लांट के अंदर ग्रोथ कराएँगे, रेगुलेशन कराएँगे, डिफ्रेंशिएशन कराएँगे और इवन डेवलपमेंट कराएँगे। ठीक है, तो वो प्लांट की रेगुलेट करते हैं ग्रोथ को, डिफ्रेंशिएशन को और डेवलपमेंट को। किसकी हेल्प से? प्रमोशन और इनिबिशन एक्टिविटीज़ की हेल्प से। ठीक है, नेक्स्ट आता है types of plant growth hormone. Important topic है, ध्यान से देखना, ये कैटेगराइजेशन आपको याद होना चाहिए। प्लांट ग्रोथ हार्मोन्स की अगर हम बात करें तो बेसिकली हम इनको दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। कौन कौन सी है दो कैटेगरी? एक तो है growth promoting hormones, growth promoting hormones, ये वो Plant Hormones हैं जो ग्रोथ को प्रमोट करेंगे। और ग्रोथ प्रमोटिंग हार्मोन्स को हम तीन इसमें एग्जाम्पल लेते हैं, कौन कौन से हैं? ऑक्सिन, जिब्रेलिन एंड साइटोकाइनिन्स। ठीक है, ये तीन हार्मोन जो है plant hormone, they are growth promoting hormone. ये कैसे हार्मोन है बेटा? ग्रोथ प्रमोटिंग हार्मोन है। ठीक है, दूसरी कैटेगरी है ग्रोथ इनहिबिटिंग हार्मोन, जो ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं। तो ग्रोथ इनहिबिटिंग हार्मोन की कैटेगरी में एक ही हार्मोन आपका आता है, that is abscisic acid. कौन सा हार्मोन है बेटा? एब्सिसिक एसिड, जिसको हम शॉर्ट में ए बी ए से भी रिप्रेजेंट करते हैं, एब्सिसिक एसिड। और एक और आपका Plant Hormone बचता है, that is ethylene. Ethylene इकलौता ऐसा Plant Hormone है जो गैसियस नेचर का है। कैसे नेचर का है? गैसियस नेचर का है। इसको हम गैसियस हार्मोन भी कहते हैं। एक नंबर का क्वेश्चन बन जाता है, गैसियस हार्मोन कौन सा है, तो वो कौन सा है? इथाइलिन। और बेटा अब आप कहोगे कि इथाइलिन को हमने यहाँ कैटेगराइज क्यों नहीं किया? क्योंकि इथाइलिन जो हार्मोन है इट प्ले ड्यूअल रोल. इसका ड्यूअल रोल है। ड्यूअल रोल कैसे? ये ग्रोथ प्रमोटिंग एक्टिविटीज में भी इन्वॉल्व होता है, कुछ ग्रोथ प्रमोशन में भी इन्वॉल्व होता है।
या कई बार कुछ केसेस में ये इनहिबिशन भी कराता है। तो इसके दोनों रोल आते हैं, ग्रोथ प्रमोटिंग भी और ग्रोथ इनहिबिटिंग भी, इसलिए इसको दोनों मतलब इन दोनों में से किसी भी कैटेगरी में नहीं रखा, इसको सेपरेटली हम स्टडी करें। तो बेटा ध्यान देना, Plant Growth Hormones को हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, growth promoting hormone and growth inhibiting hormone. Growth promoting hormone है हमारे पास ऑक्सिन, जिब्रेलिन एंड साइटोकाइनिन, जबकि ग्रोथ इनहिबिटिंग है एब्सिसिक एसिड और इथाइलिन एक गैसियस हार्मोन है और इसका ड्यूअल रोल है, ग्रोथ प्रमोशन भी करता है और इनहिबिशन भी करता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। और एक हमने वर्ड बताया था plant growth regulator. Plant growth regulator हम किसको कह रहे हैं? सिंथेटिक Plant Hormones को कह रहे हैं। किसको कह रहे हैं? सिंथेटिक प्लांट हार्मोन को, जो काफ़ी हद तक आपके Phytohormones से रिजेंबल करते हैं मॉर्फोलॉजिकली एंड फंक्शनली, ठीक है। तो ऐसे Plant Hormones को हम क्या कहते हैं? Plant growth regulators. तो ये था बेटा हमारा आज का इंट्रोडक्टरी पार्ट। एक बार मैं रिपीट कर देती हूँ, क्विक रिवीजन ले लेते हैं। तो हमने क्या पढ़ा बेटा कि प्लांट्स में केमिकल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है, नर्वस टिश्यू प्लांट्स में नहीं होता है। केमिकल कंट्रोल कोऑर्डिनेशन के क्या कैरेक्टर होते हैं? पहला कैरेक्टर हमने बताया कि ये हर सेल तक पहुँच जाता है। दूसरा स्लो होता है, क्या होता है? स्लो होता है, स्टेडिली और परसिस्टेंटली होता है, ठीक है, लगातार चलता रहता है, परसिस्टेंट होता है, स्टेडिली चलता रहता है। नेक्स्ट इसका क्या आता है कि ये डाइवर्सिटी भी शो करता है, मतलब अलग-अलग टाइप के हमारे पास Plant Hormone है, जैसे कि हमने पढ़ा, इनमें भी हम अलग-अलग टाइप के एग्जाम्पल्स हम इनमें स्टडी करेंगे, तो डाइवर्सिटी शो करता है, ठीक है। प्लांट की हेल्प करेगा to regulate growth, development and response to the environment. तो ये इसके इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हो गए। इसके बाद हमने क्या कहा था, plant growth regulator organic substance होते हैं। और फिर हमने इनका पढ़ा बेटा, इनका क्लासिफिकेशन दो तरीके से हमने कैटेगराइज किया था। तो ये हमारा आज का लेक्चर था। नेक्स्ट लेक्चर में हम एक एक हार्मोन्स को लेकर के आगे स्टडी करेंगे, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid और इथाइलिन। तो ये थोड़ा सा पार्ट है, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you बेटा।